हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Aman Prayas जी के जी एस पे। तो आज हम लेकर आ गए हैं S S T M T S हवलदार एग्जाम 2022 का 26 जुलाई का सेकेंड शिफ्ट का एनालिसिस जी के जी एस प्रश्नों के लेकर आ गए हैं हम। जैसा कि एग्ज़ाम 26 जुलाई सेकेंड शिफ्ट का हो चुका है, तो चलिए देखते हैं क्या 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 सेकेंड शिफ्ट में प्रश्न आए थे S S C M T S exam में, ताकि आगे के अन्य एग्जामों के लिए जैसे S S C phase phase का आर एस सी ग्रुप डी का होने वाला एग्ज़ाम, उसके लिए लाभकारी हो सके। जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट रियल है। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या हो या Pdf इसका चाहिए हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, या टेलीग्राम, हमारे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, लिंक है, उसमें आप जुड़ सकते हैं ताकि आपको वहाँ से Pdf मिल सके। आ, और हमारा प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, देखिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए S S C phase one, R R C, ये सब के लिए टॉपिक वाइज जनगणना से रिलेटेड, लोक नृत्य से रिलेटेड, बुक ऑथर से, ऐसे ही दस प्लेलिस्ट बने हुए हैं दस टॉपिक से, जाके आप देख सकते हैं, जिससे आपको आने वाले S S C phase one, R S R S C group D का मदद मिल सके। उसमें से क्वेश्चन एक दो प्रश्न आएंगे ही आएंगे हर टॉपिक से, तो आप जाके उसे भी देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में। चलिए शुरू करते हैं आज का हम पहला प्रश्न है कि ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया, दिया गया संतावनवा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उपन्यास दामोदर मोजे को। भारतीय साहित्य में उनके योगदान के लिए सत्तावनवें ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया था। सतहत्तर वर्षीय लेख, लेखक को उन, उनके साहित्य में उत्कृष्ट योगदान के लिए देश के सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। छप्पनवें संतानवे ज्ञानपीठ पुरस्कार की घोषणा असमिया कथाकार नीलमणि फूकन, जो छप्पनवा है वो नीलमणि फूकन को दिया गया था, और जो संतानवा ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो कोंकणी लेखक दामोदर मोजे जी को दिया गया था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मौलिक अधिकार किस अनुच्छेद से लिया गया है? जो आपका मौलिक अधिकार है भारत के संविधान भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में आते हैं। वर्णित भा, भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए वे अधिकार हैं जो सामान्य स्थिति में भारत सरकार द्वारा सीमित नहीं किए जा सकते हैं और जिनकी सुरक्षा का प्रहरी सर्वोच्च न्यायालय है। अगला प्रश्न है, रुद्रा रुद्रमा देवी किस राजवंश की थी? डायनेस्टी से रिलेटेड है। रुद्रमा देवी कौन से राजवंश की थी? रुद्रमा देवी बारह सौ उनसठ से बारह सौ काकतीय वंश की महिला शासक थी। वो भारत के इतिहास के कुछ महिला शासकों में से एक थी। रानी रुद्रमा देवी या रुद्रदेव महाराजा बारह सौ तिरसठ से उनकी मृत्यु तक दक्कन पठार में काकतीय वंश की एक राजकुमारी रही है। इसका उत्तर हो जाएगा काकतीय, काकतीय वंश। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, गुरु बिपिन सिंह किस किस नृत्य से संबंधित? जो गुरु बिपिन सिंह है किस नृत्य से संबंधित? गुरु जो बिपिन सिंह है वो मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। गुरु बिपिन सिंह तेरह अगस्त मणिपुरी निर्देशक, कोरियोग्राफी और शिक्षक रह चुके हैं। मणिपुरी मणिपुरी नृत्य से संबंधित है। इसका सही राइट आंसर हो जाएगा। उनका जन्म तेईस अगस्त उन्नीस सौ अठारह को एक विष्णुप्रिया मणिपुरी परिवार में हुआ था। उन्हें मणिपुरी नृत्य का जनक भी माना जाता है। मणिपुरी नृत्य का जनक भी माना जाता है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न, पंजाब केसरी किस किसको कहते हैं? जो पंजाब केसरी के नाम से किन्हें जाना जाता है? जो है इसका उत्तर हो जाएगा लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। भारत के एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी रह चुके हैं वो, इन्हें पंजाब केसरी से भी कहा कहा जाता है। अगला है, वेटिंग फॉर वीजा पुस्तक के लेखक कौन है? पुस्तक से पुस्तक से जो है प्रश्न बहुत, एक दो प्रश्न तो आपके S S C S S C M T S exam में आ, आ ही रहे हैं और जो आगे आने वाले एग्जाम में भी उस उसमें भी आ सकते हैं, एस एस सी फेज में या फेज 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 में, और R R B, R R C N N T, R R C group D में भी आएंगे। तो आप जाके प्ले लिस्ट में बुक ऑथर से रिलेटेड रिलेटेड टॉपिक वाइज पचास एम सी क्यू जाकर अवश्य देख लें। जो वेटिंग फॉर वीजा नामक भीमराव अंबेडकर ने अंग्रेजी में अपनी आत्मकथा लिखी है। जो वेटिंग फॉर वीजा नामक बुक है वो भीमराव अंबेडकर जी की आत्मकथा है, जो कि अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है। जो अगला प्रश्न है, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट को कौन डिवाइड करता है? ये प्रश्न ये प्रश्न था कि ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट को कौन डिवाइड करता है। ऑप्शन में था हिमालय, सेंट्रल प्लेन और डिसियन प्लेन। इसका तो उत्तर प्राप्त नहीं हुआ। आप हमें कमेंट करके बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। अगला क्वेश्चन है, महापद्मानंद कौन से रूलर से संबंधित है, डायनेस्टी से संबंधित है? वो मगध रूलर से संबंधित है। महापद्मानंद वंश भारत के प्रथम सम्राट रह चुके हैं। पुराणों तथा विश्वखद के मुद्रा रक्षक के अनुसार वह एक शिशुनाग वंशी सत्य मंदी के पुत्र भी थे। पुराणों में इन्हें महापद्म तथा महाबोधिवंश में उग्रसेन कहा गया है। उसे महापद्म एकार एकारात सौरात्मक आदि उपाधियों से विभूषित किया गया है। अगला जो है अगस्तुरु मौर्य रूलर जो है कहाँ का है? तो वो हर हरियंका के रूलर रह चुके हैं। अगस्त Agastu was one of the most important king of Haryana Haryanka dynasty Haryanka dynasty of Magadh in East India. अगला क्वेश्चन है how many types of igneous rock, जो अग्नेय चट्टानें उसके कितने प्रकार होते हैं? तो उसे आम लोग पे दो दो ग्रुप में बांटा जाता है। कुछ अग्नेय चट्टान के उदाहरण भी देख लेते हैं, ग्रेनाइट, बेसल्ट, पेगमाटाइट एवं बिटुमिनस आदि इस इनके प्रमुख उदाहरण हैं। तो दोस्तों आज हमें इतने ही प्रश्न प्रश्न मिले हैं जो कि बच्चों द्वारा भेजे गए हैं, चेक कर सकते हैं, जिसमें टॉपिक वाइज एमसीक्यू है, टॉप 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 फिफ्टी एमसीक्यू बनाए गए हैं, जो दस टॉपिक दस टॉपिक हैं, उसमें से आपके दो नंबर तो फिक्स ही रहेंगे हर टॉपिक से क्वेश्चन। तो आप जाकर प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। तब तक के मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।